हेलो दोस्तों, स्वागत है आपका हमारे यूट्यूब चैनल TINKAL KIRASOI में। तो आज हम आपके लिए एक नई रेसिपी लेकर आए हैं। तो आज हम बनाने वाले हैं fenus, जिसे खीस भी बोला जाता है। fenus गाय और भैंस के डिलीवरी के एक दो दिन के बाद का दूध का बनता है। इसमें बहुत ज़्यादा प्रोटीन पाई जाती है और ये सेहत के लिए बहुत फ़ायदेमंद होता है। तो चलिए फिर इस रेसिपी को हम बनाना शुरू करते हैं। तो सबसे पहले हम गैस पर कढ़ाई रख देंगे और कढ़ाई में हम डालेंगे दूध। तो दूध को पहले हम छान लेंगे। यहाँ पर हमने भैंस का डेढ़ लीटर दूध लिया है। आप इसे गाय के दूध में भी बना सकते हैं, गाय का भी दूध का fenus बनता है। लेकिन पहले के लोग बोलते थे कि गाय के दूध का fenus नहीं बनाना चाहिए, शायद अच्छा नहीं होता है बनाना। तो देखिए हमने दूध को बिठा दिया है। दूध को जैसे ही आप गर्म करेंगे वह फट जाएगा, क्योंकि fenus का दूध है ना, इसीलिए फट जाता है। तो दूध को हम लगातार ऐसे ही चलाते रहेंगे। आप इसे थोड़ा देर के बाद भी चला सकते हैं, ये कढ़ाई में नहीं चिपकेगा क्योंकि ये फट गया है। तो गैस को हम रखेंगे हाई फ्लेम पर। इसमें ज़्यादातर कुछ नहीं लगा, सिर्फ चीनी और दूध से बहुत अच्छा fenus बनकर तैयार हो जाता है। ये fenus ज़्यादातर गांव के लोग ही बनाकर खाते हैं, क्योंकि गांव में ही गाय और भैंस रखी जाती है। शहर में उतना लोग कहाँ गाय भैंस रख पाते हैं, इसीलिए नहीं बना पाते हैं। तो हम दूध को ऐसे ही लगातार चलाते रहेंगे और जो हमारा दूध फट गया है उसका पानी हम नहीं फेंकेंगे, इसको इसी में हम ऐसे ही चला चला कर इसे हम भून लेंगे। ये दूध बहुत फ़ायदेमंद होता है, इसमें बहुत ज़्यादा प्रोटीन पाई जाती है और सेहत के लिए भी ये बहुत अच्छा होता है। तो देखिए हमारा दूध जो है पहले से कम हो गया है, इसका पानी भी पहले से जल कर कम हो गया है और कलर जो है थोड़ा सा गोल्डन टाइप का हो गया है। तो अब हम इसमें डालेंगे चीनी। आप अपने मीठा के अनुसार चीनी कम या ज़्यादा कर सकते हैं। इसमें थोड़ा सा कम ही मीठा सही रहता है, क्योंकि दूध भी पहले से मीठा होता है, इसलिए हम यहाँ पर थोड़ा सा कम ही चीनी डालेंगे। तो चीनी को डालकर हम इसे भून लेंगे। जब आप इसमें चीनी डालेंगे तो ये थोड़ा सा पानी छोड़ देगा, तो अब इसको हम अच्छी तरह भून लेंगे।
तो थोड़ा बहुत पानी रह गया है तो इसको भी हम अच्छी तरह भून लेते हैं। fenus को बनाने में ज़्यादा टाइम नहीं लगता है, आपको कम से कम 10 से 15 मिनट लग जाएंगे। आप जितना हाई फ्लेम पर इसको भूनेंगे उतना आपका जल्दी fenus तैयार हो जाएगा। तो हमारा fenus जो है वो अच्छी तरह भून गया है। तो अब हम गैस को बंद कर देंगे। तो चलिए इसे हम सर्व कर लेते हैं। तो हमारा गर्मा गर्म fenus बनकर तैयार हो गया है। आप इसे एक दो दिन के बाद भी खा सकते हैं, ख़राब नहीं होते हैं। तो उम्मीद करते हैं कि आपको हमारी रेसिपी अच्छी लगी हो। अगर हमारी रेसिपी अच्छी लगी हो तो लाइक करें, कमेंट करें, शेयर करें और हमारे चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में ऐसे ही एक नई रेसिपी के साथ। तब तक के लिए बाय।